वंडे वर्ड कप में कौन सी चार्टी में सेमी फाइनल में पहुचेंगी? इसकी बविश्वाण इवी रेन से वागने करती है जी यहां सही सुना है आपने आज ही एलान हुआ है वंडे वर्ड कप के शेडिूल का 5 अक्टूबर से 19 नॉंबर के बीच भारत में पूरा वर्ड कप खेला जाना है पहली बार ऐसा होगा कि भारत में वर्ड कप खेला जाएगा इससे पहले अफ़तक वर्ड कप जब भी हुए है वो एश्या केृमकी कांट्रीज में डिवाइड हुए है आपको यादों के 2011 में जो वर्ड कप हुआ था वो World Cup भी हमने देखा था कि स्रीलंका, बांगलादेश और भारत में मिलकर कराया था इस बार पहली बार है कि भारत में World Cup मिला जाएगा 19 नॉम्बर को फाइनल होगा एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में तो मन सच चुका है अब बस कुछी दिन बचे हुए ये World Cup शुरू होने में उसके पहले विरेंदर सहवाग ने बविश्यवानी करती है दरसल आद विरेंदर सहवाग ICC World Cup के इवेंट में बोल रहे थे उनके साथ मुली दरन भी बैठे हुए थे उनसे सवान पूचा गया कि आपको क्या लगता है कौन सी चार टी में सेमिफालम ने पहुँच सकती हैं सहवाग ने इसका जवाब भी दिया सहवाग का मानना है कि भारत पाकिस्तान इंग्लेंड और और ऑस्टेलिया ये चार टी में हो सकती है जो semi final में पहुँचे ही उन्होंने इसका तर्क भी दिया उन्होंने कहा कि England और Australia की टीम सब continent में अच्छा खेलते हैं उनके खिलाडी सीधे बल्ले से खेलते हैं इसका उन्हें फाइदा मिल सकता है और वो semi final तक पहुँच सकते हैं मजबूट टीम ह comment है जब तो इसके यह सैवाग ने पाकिस्तान का नाम लिया है वहिचोंकि पाकिस्तान एजिया में एक मजबूट team है unpredictable team कही जाती है इसलिए सहवाग ने पाकिस्तान का भी नाम लिया है और team India का नाम तो सहवाग ने लिया ही लिया है यानि ये वो चार टीमें सहवाग की होने वाली है जो खेलेंगी semi-final लेकिन इसके लावा सहवाग ने जो टीमों का नाम नहीं लिया है उसमें New Zealand है उसमें South Africa है उसमें Sri Lanka है ये चार टीमें भी मस्बूत है Sri Lanka सब continent में खेल रहा है Sri Lanka को उसका advantage बिल सकता है पिछली एक तिर साल से South Africa ने अच्छा cricket लिला है तो हो सकता है South Africa भी इस बार कुछ करिश्मा करके दिखा है और New Zealand को हम सब जानते है पिछली बार 2019 World Cup में फाइनल खेला था New Zealand ने सेमी फाइनल में भारत को अराया था भारत की उमीदों को तार तार कर दिया था लेकिन इस बार New Zealand फिर जब सामने होगा तो देखना होगा इस बार New Zealand क्या करता है तो वही सेवाग ने तो अपनी चार टी में बता दिया है उनकी अकॉर्डिंग भारत, पाकिस्तान, और इंगलेंड ये चार टी में होने वाली है जो One Day World Cup 2030 के सेमी फाइनल में खेलेंगी आपको क्या लगता है आपको अपिनियन भी मैटर करता है हमारे लिए इस्पोर्ट्स नेक्स पर जो दर्शक कहते हैं हम उसे सुनते भी है तो आप अपना उपिनियन के में बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि आप सेवाग के उपिनियन से सेमी फाइनल खेलेंगी या आपको लगता है कि इसमें कुछ बदलाव हो सकता है आपको लगता है कि इसमें कोई और टीम भी आ सकती है कॉमेंट सेक्शन में आप बता सकते है कि सेवाग ने तो बता दिया है अवारी आपकी